हाँ बच्चों, अब हम मैथमेटिकल टूल्स में नेक्स्ट पार्ट <clears throat> Linear equation के बारे में समझते हैं। ये हम linear equation in two variables पढ़ रहे हैं, ठीक है। This is linear equation in two variable. अब सवाल आता है कि इनको लीनियर क्यों कहते हैं। देखो यहां पर वेरिएबल x और y है, x और y की जो पावर्स हैं वो वन है, तो ये linear equation in two variable कहलाती हैं। और लीनियर इसलिए क्योंकि इनकी पावर वन है, और इनका जब अपन ग्राफ बनाएंगे, है ना, वो ग्राफ स्ट्रेट लाइन आएगा। ओके, <clears throat> ये हमारे टेंथ क्लास का टॉपिक था, उसी के आगे समझते हैं। अब अपन इन कोएफिशिएंट्स को देखकर, इन कोएफिशिएंट्स को देखकर एनालाइज करके ये अपन मालूम कर सकते हैं कि इसके सॉल्यूशंस कितने होंगे। तो मान लीजिए अपने पास में यहाँ पर इसकी एक सिचुएशन ऐसी आती है कि ए वन ए टू का ratio B one B two के इक्वल नहीं है, ठीक है। और एक अपने सिचुएशन आई कि A one by A two equal to B one by B two equal to C one by C two है। और एक इक्वेशन ऐसी है कि A one by A two तो आपस A one by A two और B one by B two बराबर है, लेकिन C one by C two के इक्वल नहीं है, ठीक है। तो जब A one by A two equal to B one by B two हो, तब ये यूनिक सॉल्यूशन कहलाता है और ये लाइन इंटरसेक्ट करेंगी, मतलब इस तरह का लाइन आएगा, ठीक है। लेकिन जब A one by A two equal to B one by B two equal to C one by C two हो, इस सिचुएशन में जो लाइंस बनेंगी वो पैरेलल लाइन, मतलब कोइंसाइड, जैसे ये पहली लाइन है इसी के ऊपर दूसरी लाइन का इक्वेशन ग्राफ आ जाएगा, तो ये कोइंसाइडिंग लाइंस बन गई, ठीक है। और इसका मतलब ये हुआ इसके इनफाइनाइट सॉल्यूशन। सॉल्यूशन का मतलब जो पॉइंट रेड लाइन को सेटिस्फाई कर रहा है हर वो पॉइंट इस ब्लू लाइन को भी सेटिस्फाई करेगा। अब नेक्स्ट सिचुएशन में यहां पर जो लाइंस आती हैं ये पैरेलल लाइंस कहलाएंगी और इनके कोई सॉल्यूशन नहीं कहलाएंगे, मतलब आपस में ऐसा कोई भी कॉमन पॉइंट होगा ही नहीं जो इसको दोनों को सेटिस्फाई कर पाए, ठीक है। अब चूंकि ये टेंथ क्लास वाला ही पॉइंट है इसलिए हम इसको फटाफट समझते हैं, काफ़ी इजी है और ये फिजिक्स में कई जगह पर हेल्पफुल रहेगा। मान लीजिए अपने पास में एक इक्वेशन है four by x plus three by three y equal to eight, six by x minus four y equal to minus five. अपन इसको एलिमिनेशन सब्सटीट्यूशन किसी भी मेथड से कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखें तो यहाँ पर थ्री इनके कोएफिशिएंट्स को इक्वल करना है। जैसे y का कोएफिशिएंट यहाँ पे प्लस थ्री है और यहाँ पर y का कोएफिशिएंट माइनस फोर है। मान लीजिए दोनों जगह अपन ने प्लस ट्वेल्व कर दिया तो ये अपना सॉल्व हो जाएगा। तो इसको प्लस ट्वेल्व करने के लिए अपन इसमें मल्टीप्लाई कर सकते हैं बेटा फोर का। इसको थ्री करने के लिए इसमें, इसको ट्वेल्व करने के लिए अपन इसमें मल्टीप्लाई करेंगे थ्री का, फिर इसको ऐड करेंगे तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा। ठीक है, तो अपन ने मान लीजिए इक्वेशन वन को फोर से मल्टीप्लाई किया तो ये क्या हो गया बेटा सिक्सटीन बाई एक्स और ट्वेल्व बाय वाई और वो एट का थर्टी टू। इसी तरह से इक्वेशन टू को थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आया। अपन इनको ऐड करेंगे, देखो plus two y minus twelve y, sorry plus twelve y minus twelve y cancel out हो गया, ये दोनों ऐड हो जाएंगे तो ये कितना हो जाएगा बेटा thirty four by x equal to this one. तो जब आप इसको पूरा सॉल्व करेंगे तो ये आपके ऐसे आ गया, तो यहाँ से x की वैल्यू आपके आसानी से आ सकती है। ठीक है, एक और सवाल करके देखते हैं। मान लीजिए अपने पास में ये क्वेश्चन है, इसको हम एलिमिनेशन से देखेंगे। यहाँ पर वन बाय वाई के साथ मल्टीप्लाई में है वन बाय सिक्स, यहाँ पर वन बाय वाई के साथ मल्टीप्लाई में है माइनस का थ्री। तो हमने क्या किया बच्चे, इसे इक्वेशन वन, इसे इक्वेशन टू कहा। तो अब हम इक्वेशन वन में मल्टीप्लाई कर रहे हैं वन का, क्योंकि उसको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। हम इक्वेशन टू में अगर वन बाय टू का मल्टीप्लाई कर दें तो y का कोएफिशिएंट वन बाय सिक्स हो जाएगा। ठीक है, तो इक्वेशन टू में वन बाय टू का मल्टीप्लाई करने पर क्या आ गया बेटा, one by four x minus one by six y equal to five by two. अब इसमें इक्वेशन वन सीधा सीधा ऐड कर दें तो one by seven x plus one by six y equal to three. जब आप इनको ऐड करेंगे तो ये माइनस का one by six y plus का one by six y cancel out हो गया। तो अब हमारे पास में यहाँ पर क्या बचा, one by four x plus one by seven x equal to five by two plus three. यहाँ पर इनका एलसीएम ले लेंगे तो ये आएगा ट्वेंटी एट एक्स, तो यहाँ सेवन टाइम्स, ये फोर टाइम्स, यहाँ पर एलसीएम है टू, तो फाइव प्लस सिक्स, तो ये कितना हो गया बेटा eleven by twenty eight x equal to eleven by two. तो अब हम इसको आगे सिंप्लीफाई करेंगे तो इलेवन से तो इलेवन ख़त्म हो गया, तो आपके पास में फाइनली क्या बचा बेटा, twenty eight x equal to two, hence x equal to one by कितना बचेगा, फोर्टीन। ठीक है, तो ये x का वैल्यू आ गया। तो इसी x की वैल्यू को हम किसी भी इक्वेशन में सब्सटीट्यूट करके y का वैल्यू ला सकते हैं। ठीक है, इसके नेक्स्ट इक्वेशन, नेक्स्ट वीडियो में हम quadratic equation के बारे में बात करते हैं बेटा। राधे राधे।